नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। एक बहुत अहम खबर है और मुझे नहीं मालूम कि इसको प्रमुखता से क्यों नहीं मीडिया ने कवर किया। वो है भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का पुनर्गठन हुआ। जेपी नड्डा साहब जब अध्यक्ष बने हैं उसके बाद ये पहली बार एक नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी उनकी हो रही है। थोड़ा आपको मैं ये समझा दूं कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी, पार्लियामेंट्री बोर्ड, ये सब आप सुनते रहते हैं, सेंट्रल इलेक्शन, ये क्या होता है। भाजपा की जो सबसे बड़ी कमेटी है, मतलब जो टॉप पे है, उसको पार्लियामेंट्री बोर्ड बोलते हैं। उस पार्लियामेंट्री बोर्ड में एक प्रेसिडेंट और 10 सदस्य हो सकते हैं, 11 लोग कुल हो सकते हैं। प्रेजेंट में उसमें केवल 7 लोग हैं 11 में से। नड्डा जी एज प्रेसिडेंट, मोदी साहब, अमित शाह साहब, राजनाथ सिंह, गडकरी साहब, शिवराज सिंह चौहान साहब और बी एल संतोष साहब। आपको सुन के आश्चर्य होगा क्योंकि आपके बहुत से इंपॉर्टेंट लोग आपको इसमें नहीं दिख रहे हैं। तो ये तो हो गई 11 में से 7 लोग। अब इस 4 वेकेंट हैं इसमें। अब इसके बाद एक जो, जो इंपॉर्टेंट कमेटी होती है वो होत-, अच्छा, ये पार्लियामेंट्री बोर्ड जो है ये सारे आपके डे टू डे इंपॉर्टेंट जो डिसीजंस होते हैं ये लेता है। अब होती है select central election committee. Central election committee क्या होती है? उसमें 11 पार्लियामेंट्री बोर्ड के लोग होते हैं प्लस 8 मेंबर और होते हैं, तो टोटल ये 11 और 8 19 लोगों की कमेटी होती है। और ये जो 8 मेंबर हैं ये नेशनल एग्जीक्यूटिव से या राष्ट्रीय कार्यकारिणी से चुन के आते हैं, इलेक्ट होके आते हैं। इस, अ, सीईसी में जो ती-, अ, 7 के अलावा जो 3 लोग हैं उनके नाम हैं जुआल ओराम, सैयद, अ, शाहनवाज हुसैन साहब और, अ, विजय राहटकर साहब। तो ये 3 लोग अभी हैं और इसमें से 5 वेकेंट हैं। तो 7 पार्लियामेंट्री बोर्ड के, 3 इलेक्टेड राष्ट्रीय कार्यकारिणी के, तो 7 3 10, 19 में से 10 लोग अभी, अ, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी में। ये सेंट्रल इलेक्शन कमेटी इसलिए इंपॉर्टेंट होती है कि टिकटों का जो वितरण होता है, जो किसी भी पार्टी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, और भाजपा तो इलेक्शन मोड में ही हरदम रहती है, तो उसकी सबसे important, a, committee select central election committee होती है। उसमें 19 में से 10 लोग हैं, अ, इस समय, बाकी 9 स्थान अभी खाली हैं। अब इन सब के ऊपर एक जो ब्रॉड बेस्ड होती है वो राष्ट्रीय कार्यकारिणी होती है या नेशनल एग्जीक्यूटिव। उसमें कुल 120 लोग और प्रेसिडेंट के साथ के अलावा 120 लोग हो सकते हैं। अभी उसमें कुल 80 लोग हैं। उस 80 लोगों में एक, अ, मतलब मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, उत्तर प्रदेश से 13 लोग हैं। तो उत्तर प्रदेश भारी भरकम भी है, सबसे ज़्यादा भाई, अ, BJP की अगर सरकार बनती है तो उसमें एक प्रमुख रोल उत्तर प्रदेश का भी रहता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो वहाँ से 13 लोग हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेट, मतलब जो by in terms of of representation जो सबसे बड़ी स्टेट है वो वेस्ट बंगाल है। ये बहुत, अ, मतलब मेरे लिए भी हैरानी वाली चीज़ थी जब मैं इसको देख रहा था। वेस्ट बंगाल से 6 लोग हैं।
जो वेस्ट बंगाल में जहां इस समय अभी बुरी तरह से चुनाव आ रहे हैं, लेकिन जब पुनर्गठन हुआ है तो उसमें छः लोग वेस्ट बंगाल के रखे गए हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यूपी के तेरह, उसके बाद जो सबसे लार्जेस्ट कहीं का रिप्रेजेंटेशन है तो स्टेट में वेस्ट बंगाल और दिल्ली है। दिल्ली के जो छः लोग हैं उसमें से बेसिकली वो दिल्ली रहते हैं इसलिए उनका नाम है, अदरवाइज उनका कोई दिल्ली से लेना देना बहुत नहीं। जैसे अडवाणी जी हैं, इलेक्शन एक बार लड़े हुए हैं, वहाँ से जीते हैं। जयशंकर साहब हैं, मीना लेखी, मीनाक्षी लेखी जी हैं, मनोज तिवारी हैं, ये सब लोग उसी में, हर्षवर्धन जी हैं, बिधुड़ी जी हैं, ये छः लोग मिलकर दिल्ली आते हैं। लेकिन प्राइमरली ये लोग देश के अलग अलग भागों में भी रहते हैं और उसमें इनकी इंपॉर्टेंस आप ये नहीं कह सकते हैं कि मूल रूप से वो केवल दिल्ली को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं और देश के और हिस्सों को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो वेस्ट बंगाल में छः लोगों का रहना थोड़ा ये दिखाता है कि वेस्ट बंगाल उनके मतलब BJP के लिए अभी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये क्यों हुआ? पहला चीज़ तो समझिए कि एकदम से राष्ट्रीय कार्यकारिणी का पुनर्गठन क्यों हुआ। तो उसको जो ट्रिगर किया है, जिसका जो जो कॉज ऑफ तुरंत इसका पुनर्गठन का है, वो तो varun gandhi के लगातार जो लखीमपुर के बाद स्टेट, हालांकि varun gandhi किसान आंदोलन के पक्ष में पिछले दो तीन चार महीने से कुछ ना कुछ ट्वीट कर रहे हैं, उनके पक्ष में खड़े दिखाई दे रहे हैं, लेकिन लखीमपुर वाले केस में वो ये मतलब पल पल की बात कर रहे हैं, रोज वो कर रहे हैं, जो वहाँ का वीडियो निकल रहा है जिसमें दिखाया जा रहा है कैसे किसानों को रौंदा गया इत्यादि, तो उसको वो ट्वीट कर रहे हैं लगातार। तो वो कहीं ना कहीं से वो गुस्सा या गुस्सा कह लीजिए या उनको उनकी जगह दिखाने के लिए ये दिखाया जा रहा है कि तुम कहाँ हो। मैं दो लोगों को, क्योंकि जो मैं कुछ लोगों के नाम ले लूंगा जिनको ड्रॉप किया गया है इस राष्ट्रीय कार्यकारिणी से, तो उसमें maneka gandhi जी और varun gandhi जी। maneka gandhi और varun gandhi जी को राष्ट्रीय कार्यकारिणी से ड्रॉप किया गया है। हालांकि varun gandhi का कहना है कि भाई पिछले पाँच साल में मैंने तो कोई मीटिंग अटेंड नहीं की थी और आ, मतलब उससे क्या फ़र्क पड़ता है इस नेशनल एग्जीक्यूटिव में मैं मुझे ड्रॉप करें या ना करें। उन्होंने इस तरह से करके उसको हवा में उड़ाने की बात कही है। maneka gandhi जी को 2019 में केंद्रीय मंत्रिमंडल से भी ड्रॉप कर दिया गया था और उनको फिर नेशनल एग्जीक्यूटिव में तो थी, लेकिन अब राष्ट्रीय कार्यकारिणी से भी उनको बाहर कर दिया गया है। मोर और लेस ऐसा लग रहा है कि अब varun gandhi और मेनका maneka gandhi जी को BJP को बाय बाय कहने का समय आ गया है, क्योंकि दो तीन चीज़ें और हैं। जब ये BJP के लोग नेहरू पे हमला करते हैं या नेहरू को कुछ कहते हैं तो ये भूल जाते हैं कि जितना नेहरू राहुल गांधी के नाना या दादी के पिता हैं, जो भी उनको बोलिए, उतना ही वो varun gandhi के लिए भी उनका वही अहमियत है। तो अगर आप उनके घर के किसी बड़े उसको आप गाली दे रहे हैं तो varun gandhi को बिना जाने में बोल रहा हूँ, ये अच्छा तो नहीं लगता होगा। वो एक अलग विषय है कि maneka gandhi और सोनिया गांधी जी के आपस के जो इंदिरा गांधी के समय के जो संबंध है उस वजह से इन लोग एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आते हैं।
और दूसरा यह है कि ज़्यादा उम्मीद सबको यही है कि varun gandhi जी को वो निकालते इसलिए नहीं है क्योंकि निकालते ही वो फिर एमपी रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन ज़्यादा उम्मीद यूपी इलेक्शंस को सामने देखते हुए ये लग रही है कि अगर इनको कहीं ये आएंगे, लोग कह रहे हैं कांग्रेस में आएंगे, मेरा, मेरे, मेरी एनालिसिस के अनुसार वो कांग्रेस में नहीं आएंगे। अगर वो BJP से निकाले जाते हैं या वो BJP छोड़ते हैं तो मेरे लिए जो लॉजिकल उनको जाना होगा वो समाजवादी पार्टी में ही जाने की बात मुझे जो समझ में आती है। एक जो इम्पोर्टेंट ड्रॉप हुए हैं वो सुब्रमण्यम स्वामी हुए हैं, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी BJP की तरफ से एक इस तरह का हरदम वो रखते थे, ईंधन रखते थे, इस तरह का गोला बारूद रखते थे जिस पर लगातार कांग्रेस पे प्रहार करते रहते थे। लेकिन वो कभी-कभी लीडरशिप के कुछ डिसीजंस को, कुछ कुछ को भी क्वेश्चन करते रहते थे BJP. अब BJP इस समय जो प्रेजेंट BJP है वो क्रिटिसिज्म सुनने को नहीं तैयार है। वो कोई भी अगर कुछ बोल रहा है, अगर आप उनके अगेंस्ट बोल रहे हैं तो सुनने को नहीं तैयार है। तो इसलिए शायद सुब्रमण्यम स्वामी जी ड्रॉप हुए हैं। विनय कटियार को क्यों ड्रॉप किया है ये मेरी भी बहुत समझ से परे है, क्योंकि विनय कटियार तो उनके एक समय के पोस्टर बॉय थे जब राम जन्मभूमि आंदोलन चल रहा था, लेकिन अभी की राजनीति में उनको कहीं ना कहीं इधर उधर बाहर किया गया है। वीरेंद्र सिंह हरियाणा वाले जो हैं कांग्रेस छोड़ के गए थे, अब उनके लड़के एमपी ही हैं, उनको बाहर किया है। दुष्यंत सिंह को जो वसुंधरा राजे सिंधिया जी के जो लड़के हैं उनको नेशनल एग्जीक्यूटिव से ड्रॉप किया गया है। आ, मुझे एक और व्यक्ति, मतलब वो बाहर तो बहुत ठीक से रहते हैं, लेकिन उनको मुख्य धारा से क्यों अलग किया जा रहा है, विजय गोयल जी को भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जगह नहीं मिली है, जबकि मनोज तिवारी और हर्षवर्धन जी, एक समय विजय गोयल साहब भी कंटेंडर थे मुख्यमंत्री पद पे के, लेकिन उनके सितारे आजकल लगता है गर्दिश में है। राव इंद्रजीत सिंह को भी ड्रॉप किया है। अब जो इंक्लूजन इंपॉर्टेंट है वो जरा बात कर लें। वेस्ट बंगाल से जो सबसे और पूरे घटनाक्रम में जो मुझे सबसे, जिसको कहते हैं ना, मैं मुझे पढ़ के क्या बोलेंगे, मुझे मेरे पास उसका वर्ड नहीं, अच्छा लगा कि मुझे आ, मतलब उस देख के मुझे कौन सा, मैं I am not able to express that feeling, वो मिथुन चक्रवर्ती जी का नाम, वो नाग नाग वाला याद है ना, नाग वो कहाँ क्या नाग कर देंगे और ये कर देंगे, वो मिथुन चक्रवर्ती जी का नाम। मिथुन चक्रवर्ती जी बड़े पॉम्प एंड शो के साथ एक दिन BJP के मंच पे आए थे, कुछ कुछ बोले थे कि नाग है और क्या है और नाग निकलेगा। उसके बाद वो बिल्कुल गायब ही हो गए BJP के मंच से, उन्होंने इलेक्शन में भी कोई शिरकत नहीं की। अब उनको फिर से राष्ट्रीय कार्यकारिणी में लाया जा रहा है, जो भी उनके कारण हो। इस बीच आज की एक खबर है जो टेलीग्राफ में ठीक से छपी है, वेस्ट बंगाल में जो जो टीम वेस्ट बंगाल को देखती थी उसको रिटेन किया है। उसमें कैलाश विजयवर्गीय साहब, मेनन जी और मालवीय जी, अमित मालवीय जी, ये लोगों की जो टीम है जो जो वेस्ट बंगाल के इलेक्शन को और वेस्ट बंगाल स्टेट को भाजपा की तरफ से सुपरवाइज करती थी, वो टीम रिटेन्ड है। तो इसका दो अर्थ है। एक तो अर्थ यह है कि अभी भी BJP के जो शीर्ष नेतृत्व और खास करके शीर्ष नेतृत्व क्या, उसमें अमित शाह जी उसको अपने दिल पे ले लिए हैं, वो उनकी कुछ ईगो की बात हो गई है। खैर वो एक है और उसी वजह से उन्होंने उसी टीम को रखा है। हालांकि उसी खबर में यह भी है कि जो वेस्ट बंगाल के लोकल जो नेता हैं उनको कैलाश विजयवर्गीय जी की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग नहीं पसंद है, क्योंकि दूसरा जो दलबदलू लोग आए थे और जिनको खुले मन से BJP ने स्वीकार किया था और उसमें से अब लोग फिर वापस टीएमसी में जाने लगे हैं, तो उनका कहना यह है कि ये तो भाई हम ग्राउंड पे तो हम लोग लड़ रहे थे और 18 सीट हमने जीत के दी थी, इसमें विजय कैलाश विजयवर्गीय और अमित मालवीय के आने से हमारा जो यहाँ का है वो वो डिस्टर्ब होता है। लेकिन उन्होंने BJP के नेतृत्व ने इस पुरानी टीम को अपने साथ रखा है और उसके हार के कारण भी दिखाते हैं कि टिकट में किस तरह से टिकट डिस्ट्रीब्यूट किए विजय विजयवर्गीय जी इत्यादि इत्यादि। एक इंपॉर्टेंट नाम जो इंक्लूजन हुआ है, मतलब जैसे मुझे वर्ड नहीं मिल रहा है मिथुन चक्रवर्ती जी के आने का, लेकिन इनके लिए वर्ड है अश्विनी वैष्णव जी कौन से, मतलब राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जनरली पॉलिटिकल आदमी आता है जिसको पॉलिटिक्स का बहुत ग्रास रूट समझ में आती है, कनेक्ट होता है। ये अश्विनी वैष्णव जी ने तो ये तो पता, ये तो थोड़ी रिसर्च की बात है, ऐसी कौन सी घुट्टी पिलाई है कि इनको सब बड़े बड़े मंत्रालय और इनको राष्ट्रीय कार्यकारिणी में भी रख दिया जा रहा है। तो इनके पास कौन सा यंत्र या मंत्र है या तंत्र है जिसकी वजह से राष्ट्रीय कार्यकारिणी में आ गए। हरदीप सिंह पुरी और ये सब लोग तो थे ही, सिंधिया जी को फिर इसमें रखा गया है, सिंधिया जी की थोड़ी पूछ बढ़ी है। यूपी से जो तेरह लोग हैं उसमें इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से जो इंक्लूड स्वामी प्रसाद मौर्य का आना थोड़ा इंडिकेट करता है ओबीसी। स्मृति ईरानी को फिर ओके रखा गया है। स्मृति ईरानी को बीच में इससे हटा दिया गया था राष्ट्रीय कार्यकारिणी से, लेकिन फिर उनकी वापसी हुई है। ब्रिजेश पाठक एक इंपॉर्टेंट नाम है। और एक नाम पढ़ के मुझे इसलिए अच्छा लगा कि लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी को फिर रिहैब कम से कम राष्ट्रीय कार्यकारिणी में रखा गया। सज्जन, जमीन से जुड़े हुए, बहुत वैसे नेता, और उनको BJP के प्रेजेंट जो रिजीम है उसने उनको बिल्कुल बाहर रखा था, उनको रखा गया। अब जरा ये समझ लें कि ये सारी नेशनल एग्जीक्यूटिव क्या दर्शाती है, मतलब इससे what what are the points, क्या देख सकते हैं। एक तो यह है कि BJP का जो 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 भी डिसीजन मेकिंग है वो फास्ट है। जैसे varun Gandhi ने कुछ करना शुरू किया, उनको लगा कि इस तरह की कुछ बातें हो रही हैं, सुब्रमण्यम स्वामी हैं, तो उन्होंने खटाखट खटाखट करके राष्ट्रीय कार्यकारिणी चेंज कर दी। अब उधर आप देखिए कांग्रेस में, वो एक कांग्रेस में वो बोलते हैं जी ट्वेंटी थ्री चला जा रहा है, चला जा रहा है, चला जा रहा है, एक डेढ़ दो साल हो गया है, कोई निर्णय नहीं। तो ये फर्क, बहुत बेसिक फर्क बिटवीन BJP और कांग्रेस की फंक्शनिंग में। अब वो कांग्रेस उसको डिफेंड जो भी करे कि हमारी ज़्यादा लोकतांत्रिक है नहीं है, लेकिन फिलहाल तुरंत डिसीजन मेकिंग में BJP बहुत फास्ट है।
दूसरा, इससे एक चीज़ जो दर्शाता है वो ये है कि बंगाल के में अभी जैसे वो इज्जत की बात हो गई है, वो मूछ की बात हो गई है, और ख़ास करके अमित शाह साहब के लिए तो उनको वो पॉइंट कहीं ना कहीं प्रूव करना है। अभी असेंबली इलेक्शन तो पाँच साल दूर है, लेकिन वो शायद 2024 के इलेक्शन में वो जो 18 सीटें जीती थी उसको रिटेन तो कम से कम करना ही चाहेंगे। एक चीज़ बिल्कुल स्पष्ट है, जो तीसरी बात मेरी समझ में आए कि अब मोदी साहब और शाह साहब की जोड़ी BJP पार्टी से बड़ी है। रखे वही लोग गए हैं जो इनके इनके प्रति जिनकी वफादारी बिल्कुल ठीक है। दो लोगों की वफादारी जैसे आडवाणी साहब और मुरली मनोहर जोशी साहब उसमें हैं, लेकिन मुझे लगता है इनको भी खुद ही रिटायरमेंट ले लेना चाहिए। आप कहीं की डिसीजन मेकिंग में तो आप हैं नहीं, आप कहीं बुलाएं, आप पार्लियामेंट्री बोर्ड तक में रखे नहीं गए हैं, आप सीईसी में हैं नहीं, लेकिन चलिए आपको एक चीज़ और है जो ये तीन चार तीन चार चीज़ें तो मैंने बताई जो BJP के पास, लेकिन एक चीज़ और कहूँगा जो मीडिया की बात है। मीडिया मैनेजमेंट तो मान लीजिए BJP कहते हैं ना कि जो जो आरोप है कि भाई BJP मैनेज करती है मीडिया को किसी भी ढंग से, लेकिन कल एक आप खुद सोचिए, BJP की नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी बन रही है जिसमें बड़ी न्यूज़ है कि varun gandhi में maneka gandhi को ड्रॉप किया जा रहा है, लेकिन आपने कोई डिबेट देखी टीवी पे? इस पे कोई डिबेट देखी? अभी वो जी ट्वेंटी थ्री जो कांग्रेस के कुछ लोग हैं वो कपिल सिब्बल बोल दे रहे हैं तो पूरे दिन डिबेट चलती रहती है। तो मालूम नहीं मीडिया को अपने ढंग से क्या दिखाना चाहता है क्या नहीं दिखाना चाहता है। एक बात मैं कह के समाप्त करूंगा, BJP में भी अगर बहुत ध्यान से देखें ना तो वो भी डिसीजन मेकिंग को और छोटा करते जा रहे हैं। मतलब वो दो आदमी तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन 120 की राष्ट्रीय कार्यकारिणी है, 80 लोग हैं। Chief election central election committee जो है वो 19 लोगों की है, 10 लोग हैं। पार्लियामेंट्री बोर्ड 11 का है, 7 लोग हैं। तो इसको और मेरे ख्याल में आने वाले समय में हम इसका और छोटा वर्जन देखेंगे। और खैर ये बातें शायद अगर मैं कहूँ तो अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आने वाले दिनों में केवल दो ही लोगों का शायद पार्लियामेंट्री बोर्ड, सेंट्रल इलेक्शन वो या राष्ट्रीय कार्यकारिणी दो लोगों की हो जाएगी, बाकी लोग रहेंगे, लेकिन वो अभी भी दो ही लोगों की चलती है। तो चलते चलते सिर्फ यही कि BJP की जो जो बात सीखने वाली किसी पार्टी को है कि they are quick, जो अगर कोई दिक्कत होती है तो तुरंत उसको जाके उस उस पर रिस्पॉन्ड करते हैं और उसके जो भी उनके हिसाब से जो ठीक कार्रवाई होनी चाहिए वो लेते हैं। चलते चलते एक बार फिर से आपसे आर्थिक सहयोग की अपील, आ, हमें आर्थिक सहयोग चाहिए आपका, क्योंकि जिस ढंग से हम लोग चैनल चलाते हैं उसमें थोड़ा अगर पैसा आपके यहाँ से कुछ सहयोग के रूप में आ जाएगा तो हमें आसानी होगी चलाने में। Thanks so much.
अगर आपको दी पब्लिक के कार्यक्रम पसंद आते हैं तो इन्हें लाइक करें। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो दी पब्लिक के पेज को लाइक करें। अगर आप चाहते हैं कि हम निष्पक्ष पत्रकारिता को जारी रखते हुए आपसे जुड़े मुद्दों पर सवाल उठाते रहें तो हमें सहयोग करें। आपका छोटा से छोटा सहयोग भी इस मुहिम को जारी रखने में हमें ताकत देगा। डोनेट करने के लिए डिटेल्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। धन्यवाद।